जय हिंद दोस्तों, welcome to DREAM SEWAK IAS। एक बार क्लास टाइम देख लीजिए। पैरामेडिकल की क्लास सात बजे इवनिंग को चलती है और शाम को आठ बजे बीएड प्लस पैरामेडिकल दोनों को मिला करके टेस्ट चलती है, जो कि आठ बजे चलती है और ये मंडे टू सैटरडे चलती है। संडे को मैं लाइव आता हूँ, आप अपने प्रिपरेशन से रिलेटेड हर एक सवाल मुझसे पूछ सकते हो। इंस्टेंट अपडेट के लिए DREAM SEWAK IAS चैनल को आप इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो। चलिए आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं, सर आपका चैनल DREAM SEWAK IAS टेलीग्राम पर नहीं मिल रहा है, इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, टेलीग्राम पर ओनली आपको जाना है, वहां पर जाकर के आपको सर्च करना है बस इतना सा, DREAM SEWAK IAS। जैसे ही आप ये DREAM SEWAK IAS सर्च करेंगे ये करेक्ट स्पेलिंग के साथ, तो आपको इस तरह के यहाँ पर पांच ग्रुप दिखेंगे, है ना, जिसमें से एक हमारा सड़सठवीं बीपीएससी वाला ग्रुप है जिसकी प्रिपरेशन हम लोग हाल ही में स्टार्ट करने वाले हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर लें। इसके अलावा जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं बीएड प्रिपरेशन का ग्रुप है, करंट अफेयर्स की डिस्कशन होती है, पैरामेडिकल वाला ग्रुप है, और ये मेन हमारा ऑफिशियल चैनल है, इसको तो आप जरूर सब्सक्राइब करें। तो अगर आप पैरामेडिकल की तैयारी कर रहे हैं तो ये वाला जो bihar paramedical का ग्रुप है इसको आप ज्वाइन कर लें, ये वाला ग्रुप, और साथ ही साथ ये हमारा ऑफिशियल चैनल है, इसको ज्वाइन कर लें। चलिए आइए शुरुआत करते हैं। आज के क्लास में बेसिकली हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, आज के क्लास में हम लोग दो हज़ार बीस में हिंदी के पूछे गए जो क्वेश्चन है पैरामेडिकल के, उसको हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो चलिए आइए डिस्कशन की शुरुआत करते हैं। और ये हमारा पहला क्वेश्चन आपके सामने है, आपको साथ साथ रिप्लाई करते जाना हुआ है, जाना है। मेनली आपको यहाँ पर क्या देखना, आपको आंसर के पीछे नहीं भागना है, बस आपको क्वेश्चन की डिफिकल्टी को समझना है कि किस तरह के सवाल पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में। और हूबहू ऐसा ही पेपर इस बार दो हज़ार इक्कीस में आपका आने वाला है, चूंकि ये दो हज़ार बीस का पेपर है तो दोनों में ज़्यादा डिफरेंस होगा नहीं, है ना। चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन पढ़ रहा हूं मैं आपके लिए और आंसर भी पढ़ूंगा। जैसे ही ऑप्शन पढ़ूंगा उसमें आपको पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा, उसमें आपको रिप्लाई करना है। ओके, चलिए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन है, ऐसी कौन सी दो मात्राएं हैं जिनका प्रयोग तो किया जाता है किंतु उसका समावेश स्वर में नहीं किया जाता है। तो ऐसी दो मात्राएं जिनका प्रयोग तो होता है लेकिन स्वर के रूप में उसका समावेश नहीं होता है। ऑप्शन है आ ई, ऑप्शन है अह अन, ऑप्शन है री उ, ऑप्शन है अन अ। बताइए क्या आंसर होगा। आपके पास है एट सेकेंड, जल्दी से बता दीजिए। तो देखिए आंसर आना शुरू हो गया है, बहुत सारे लोग आंसर दे रहे हैं यहाँ पर, है ना। तो बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। तो हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, अ अन। देखिए इसके बारे में कुछ और थ्योरी है जो आप लोग जान लीजिए, आपके लिए काम की चीजें हैं। देखिए हमारा एक तो हो गया हमारा अन, है ना, और दूसरा हो गया हमारा अह। ये दोनों मात्राएं ऐसी मात्रा है जिनका प्रयोग तो किया जाता है किंतु उनका समावेश स्वर में नहीं किया जाता है, इसीलिए इन दोनों मात्राओं को क्या कहा जाता है, इन दोनों मात्राओं को आयोगवाह कहा जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा अ और हमारा जो अह है, अन और अह, ये दोनों को क्या कहा जाता है, आयोगवाह कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शब्द प्रकार के आधार पर मनुष्यता शब्द का कौन सा भेद है। ऑप्शन ए गुणवाचक विशेषण, ऑप्शन बी जातिवाचक विशेषण, ऑप्शन सी भाववाचक विशेषण, या फिर ऑप्शन डी प्रेरणार्थक क्रिया। जल्दी से बताइए शब्द प्रकार के पर आधार पर मनुष्यता शब्द का कौन सा भेद है।
तो देखिए यहाँ पर आंसर आना शुरू हो गया है। जितने लोगों का आंसर यहाँ पर सी आ रहा है उनका बिल्कुल करेक्ट है। शब्द प्रकार के आधार पर मनुष्यता शब्द जो है वो भाववाचक संज्ञा का भेद है, क्योंकि शब्द प्रकार के आधार पर यह भाव, क्योंकि देखिए भाववाचक संज्ञा शब्दों से किसी वस्तु के गुण, दशा या फिर व्यापार का बोध कराता है। और यहाँ पर जो मनुष्यता शब्द है, है ना, ये क्या करा रहा है, ये हमारा कहीं ना कहीं पूरी मनुष्यता जाति का भाव यहाँ पर दे रहा है, इसीलिए आंसर होगा हमारा सी, भाववाचक संज्ञा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आने से पहले बहुत सारे लोग आप लोग नए होंगे जिसको आपको पता नहीं होगा कि पैरामेडिकल की कैसे तैयारी करनी है, तो इसकी मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है बिहार पैरामेडिकल की तैयारी कैसे करें, जैसा कि ये आपको थंबनेल यहाँ पर नजर आ रहा है। तो इस वाले वीडियो को आपको जाकर के देख लेना है, इसकी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। बेसिकली इस वीडियो में मैंने क्या बताया है, इसमें पूरी बिहार पैरामेडिकल की, चाहे वो एएनएम हो, जीएनएम हो, इसकी कोर्स को बताया हुआ है। लास्ट ईयर में जो है किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्रूफ के साथ बताया है, और एक बहुत गहरी जो है रणनीति बताया हूं किस तरह से आपको अगले 30 से 40 दिनों के अंदर में पैरामेडिकल आप निकाल सकते हो, वो सारी चीज़ें बताई है। लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, आप जाकर इस वीडियो के बाद देख लें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इंद्रियों को जीत लिया हो जिन्हें जिसने, वाक्यांश के लिए सही विकल्प का चयन कीजिए। तो जिन्होंने इंद्रियों को जीत लिया हो, इस वाक्यांश के लिए सही विकल्प क्या होगा? हमारा ऑप्शन यहाँ पर है ए इंद्रजीत, बी इंद्र, सी जितेंद्र या फिर डी इंद्रपति। क्या कहेंगे? जिन्होंने इंद्रियों को जीत लिया क्या कहेंगे? जल्दी से बताइए, आपके पास है एट सेकेंड। तो देखिए यहां पर आंसर आना शुरू हो गया है। जितने लोगों का आंसर यहां पर आ रहा है सी, है ना, जितेंद्र, उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। इंद्रियों को जितने जिसने जीत लिया वो क्या कहलाएगा? हमारा जितेंद्र कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, से अलगाव किस विभक्ति का बोध चिन्ह है, है ना। ऑप्शन ए है हमारा संप्रदान, बी है हमारा कर्म, सी है हमारा अधिकरण या फिर डी है हमारा आपादान। जल्दी से बताइए से किस विभक्ति का बोध चिन्ह है। तो देख लीजिए यहाँ पर आंसर आना शुरू हो गया है। जितने लोगों का आंसर यहाँ पर डी आ रहा है अपादान, उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। इसके अलावा जो हमारे पास ऑप्शन है, जैसे कि हमारा पहला ऑप्शन है संप्रदान, दूसरा है हमारा अधिकरण और तीसरा है कर्म। इन सब के बारे में भी थोड़ा थोड़ा जान लेते हैं। देखिए संप्रदान कारक में किसी को देने या किसी के लिए कुछ करने का भाव होता है। जैसे मान लीजिए इसका विभक्ति चिन्ह क्या हो जाएगा, के लिए या को, है ना। जैसे हम कहेंगे ये काफी कॉफी जो है आपके लिए है, तो यहाँ पर के लिए आ रहा है, ये क्या हो गया हमारा संप्रदान हो गया, ठीक है। ठीक उसी तरह से अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट, ये है हमारा कर्म। तो कर्म को समझते हैं। देखिए कर्म कारक में क्रिया का भाव कर्म पर पड़ता है, इसका विभक्ति चिन्ह को होता है। जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम लोग। जैसे एग्जाम्पल होगा राम ने रावण को मारा, तो यहाँ पर क्या हो गया, ये हमारा कर्म हो गया। ठीक तीसरे वाले पर आते हैं, ये है हमारा अधिकरण। अब इसको समझते हैं कि अधिकरण क्या है, है ना। तो देखिए अधिकरण में बेसिकली क्या होता है, अधिकरण क्रिया में इस इसके अंदर में क्रिया के आधार पर जो है बोध होता है, इसकी इसका विभक्ति चिन्ह होता है में। जैसे कहेंगे चिड़िया पेड़ पर है या राजू कमरे में है, तो ये क्या हो गया, ये हमारा अधिकरण का एग्जाम्पल हो गया, है ना। I hope इतना थ्योरी काफी होगा आपके लिए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तनु शब्द का लिंग निर्धारित कीजिए। तो ये ये जो तन शब्द है, है ना, ये तन शब्द जो है, इस तन शब्द का लिंग क्या होगा। ऑप्शन ए है हमारा पुल्लिंग, बी है हमारा स्त्रीलिंग, सी है उभयलिंग, या फिर डी होगा हमारा नपुंसकलिंग। तो ये जो तन शब्द है इसका लिंग क्या होगा, ये आपको बेसिकली बताना है। तो देखिए यहाँ पर आंसर आना शुरू हो गया है। वन मोर मिनट आप लोगों के लिए है, जल्दी से फटाफट आंसर करते जाइए। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा हमारा पुल्लिंग। तन शब्द जो है ये हमारा क्या है, पुल्लिंग है ना। अब देखिए पुरुषत्व का बोध कराने के लिए पुल्लिंग तथा स्त्रीलिंग दोनों का जो है बोध कराने वाली स्त्रीलिंग शब्द होते हैं। जैसे कि मान लीजिए पुल्लिंग शब्द में आ गया हमारा तन, लड़का, बैल, घोड़ा, है ना, बकरा, ये सब क्या हो गया, पुल्लिंग शब्द हो गया। उसी तरह से स्त्रीलिंग का जैसे लकड़ी हो गया, है ना, गाय हो गई, घोड़ी हो गई, लड़की हो गई, ये सब क्या है हमारा, ये सब हमारे स्त्रीलिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 46। इसमें हम पूछा जा रहा है उत्तम पुरुष सर्वनाम के किस भेद का एक प्रकार है। ऑप्शन ए है हमारा निजवाचक, बी पुरुषवाचक, सी संबंधवाचक, या फिर डी निश्चयवाचक। तो उत्तम पुरुष सर्वनाम के किस भेद का प्रकार है, जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा यहाँ पर, है ना। तो देखिए यहाँ पर आंसर आना शुरू हो गया है। जितने लोगों का आंसर यहाँ पर बी आ रहा है उनका बिल्कुल करेक्ट है, है ना। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या हमारा, पुरुषवाचक। इसके बारे में कुछ और चीजें हैं जो जान लीजिए आप लोग, मैं थ्योरी आप लोगों को दे देता हूं। देखिए उत्तम पुरुष सर्वनाम के भेद जो हैं वो पुरुषवाचक सर्वनाम का एक प्रकार है। ये उत्तम पुरुष, पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन प्रकार होते हैं। तो पुरुषवाचक के कौन कौन से तीन प्रकार हैं इनको भी हम लोग यहाँ पर जान लेते हैं। देखिए पहला है हमारा उत्तम पुरुष, दूसरा है हमारा मध्यम पुरुष, है ना, ठीक उसी तरह से तीसरा है हमारा अन्य पुरुष, है ना। तो ये जो है हमारा क्या है, तीन इस तरह के पुरुषवाचक के भेद होते हैं। जैसे उत्तम पुरुष का एग्जाम्पल हो गया हमारा मैं, या फिर इसका एग्जाम्पल हो गया हम। उसी तरह से मध्यम पुरुष का हो गया तू, तुम, है ना। और अन्य पुरुष का एग्जाम्पल हो गया हमारा यह, वह, जिसके बारे में बात किया जाता है। तो पुरुषवाचक जो हैं इसके टोटल तीन भेद होते हैं, उत्तम, मध्यम और अन्य, ठीक है। तो इस तरह से हमारा हो गया आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंचन एक कृसंगिनी युवती है, इस वाक्य में कौन सी अशुद्धि है? ऑप्शन ए है हमारा शब्द चयन संबंधी अशुद्धि, बी है ना वर्तनीगत अशुद्धि, सी व्याकरण की अशुद्धि, या फिर डी शब्द निर्माण की अशुद्धि। जल्दी से बताइए, कंचन एक कृसंगिनी युवती है, इस वाक्य में कौन सी अशुद्धि है?
तो देखिए यहाँ पर आंसर आना शुरू हो गया है। यहाँ पर जितने लोगों का आंसर आ रहा है बी वर्तनीगत अशुद्धि, ये बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि देखिए ये जो वाक्य है कंचन एक है ना कृसंगिनी युवती है, यहाँ पर कृसंगिनी जो है ये गलत है, क्योंकि कृसंगिनी के स्थान पर क्या होगा, यहाँ पर आएगा किरसांगी आएगा। क्या आएगा यहाँ पर, किरसांगी आएगा। और यहाँ पर हमको क्या दिया हुआ है, यहाँ हमको दिया हुआ है किरसंगिनी। तो यहाँ पर किरसांगिनी के स्थान पर है ना, किरसंगी की संगिनी के स्थान पर किरसांगी आएगा, इसीलिए ये हमारा क्या है, गलत है। और इस तरह से हमारा ये कौन सी अशुद्धि हो गई, वर्तनीगत अशुद्धि हो गई, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन सामासिक शब्दों में पहला पद संख्या को व्यक्त करने के लिए है ना विशेषण होता है, वे शब्द क्या कहलाते हैं। तो जिन सामासिक शब्दों में पहला पद संख्या को व्यक्त करने वाला विशेषण होता है वो शब्द क्या कहलाते हैं, फटाफट बताइए क्या आंसर होगा। तो देखिए आंसर आना शुरू हो गया है। यहाँ पर जितने लोगों का आंसर यहाँ पर आ रहा है बी द्विगु समास, उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। मैं बार बार बता दे रहा हूँ, इससे पहले समास की एक वीडियो आ चुकी है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसको आप जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। पहले थोड़ा सा द्विगु समास के बारे में जान लेते हैं। देखिए द्विगु समास कहते किसको हैं, है ना। देखिए जिन समासिक शब्दों में पहला पद संख्या को व्यक्त करने वाला होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, उसी को द्विगु समास कहा जाता है। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहा जाए त्रिकोण, तो तीन कोण है जिसके, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये संख्या है। उसी तरह से अगर आपको मान लीजिए कहा जाए है ना चार पाई या चौपाई जो कहा जाता है, तो जिनका चार पाई होगा वो क्या कहलाता है, चौपाई। तो यहाँ पर फोर जो है ये क्या है, संख्यावाचक है। तो ये सारे शब्द जो हैं वो द्विगु समास के उदाहरण हैं। देखिए बिहार पैरामेडिकल की 2020 के जो हैं क्वेश्चंस को यहाँ पर हम लोगों ने सॉल्व किया है और इसमें जो जीके के सारे क्वेश्चन हैं उसको सॉल्व किया गया है। इसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप चाहें तो देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है, है ना। तो यहाँ पर बेसिकली आपको तत्सम शब्द को चुनना है। तो बताइए फटाफट क्या आंसर होगा। ऑप्शन है माँ, बी मछली, सी केला या फिर डी अमूल्य। जल्दी से बताइए निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम शब्द है। तो देखिए यहाँ पर आंसर आना शुरू हो गया है। जितने लोगों का आंसर यहाँ पर बी अमूल्य आ रहा है वो बिल्कुल करेक्ट है। ये अमूल्य जो है यही हमारा क्या है, तत्सम शब्द है। अब सवाल ये उठता है कि तत्सम शब्द कहते किसको हैं, तो इसके बारे में भी जान लीजिए तत्सम किसे कहते हैं है। और तत्सम शब्द संस्कृत के वे शब्द होते हैं जो हिंदी में ज्यों के त्यों इस्तेमाल किए जाते हैं, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और दिए गए विकल्पों में से शुद्ध शब्द का चयन कीजिए। ऑप्शन ए मूल्यवान, बी कलिष्ठ, सी ब्रह्म या फिर डी आशीर्वाद। जल्दी से बताइए, है ना, इसमें कौन सा शब्द जो है वो शुद्ध है।
जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा। देखिए यहाँ पर आंसर आना शुरू हो गया। जितने लोग यहाँ पर दे रहे हैं आंसर ए मूल्यवान, उनका बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि मूल्यवान जो है वो क्या है हमारा शुद्ध शब्द है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है विपत प्लस जाल, ये विपत जाल में कौन सी संधि है? ऑप्शन ए स्वर संधि, बी व्यंजन संधि, या फिर सी वृद्धि संधि, या फिर डी गुण संधि। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा इसका, है ना। तो देखिए यहाँ पर आंसर आना शुरू हो गया है। जितने लोगों का आंसर यहाँ पर आ रहा है बी, उनका बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि विपत जाल के अंदर में क्या है, ये हमारा व्यंजन संधि है ना, है व्यंजन संधि हो गया है ना। इसके अलावा अदर विकल्प हैं, जैसे स्वर संधि हो गया। स्वर संधि किसको कहते हैं? जब दो स्वर वर्णों का आपस में मेल हो से विकार उत्पन्न होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, स्वर संधि कहते हैं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, दुरात्मा में कौन सा उपसर्ग है? दुरात्मा में कौन सा उपसर्ग है? ऑप्शन है दुर, ऑप्शन है दुरा, ऑप्शन है सी दुर, या फिर डी है हमारा दुस। जल्दी से बताइए दुरात्मा में कौन सा उपसर्ग है, बताइए क्या आंसर होगा इसका। तो देखिए यहाँ पर जितने लोग आंसर आ रहे हैं, जितने लोगों का आंसर यहाँ पर ए आ रहा है दुर, उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। दुरात्मा में जो है वो क्या है हमारा दुर उपसर्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस वाक्य में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है? ऑप्शन ए है ना, इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, बी यह लड़की सुंदर है, सी मैदान हरा भरा है, या फिर डी तुम अच्छे खिलाड़ी हो। तो बताइए निम्नलिखित में से किस वाक्य में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है? तो देखिए यहाँ पर आंसर आना शुरू हो गया है। जितने लोगों का आंसर यहाँ पर ए आ रहा है उनका बिल्कुल करेक्ट है। इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, ये जो वाक्य है ये क्या है हमारा परिमाणवाचक उदाहरण है। अब सवाल ये उठता है कि परिमाणवाचक उदाहरण किसको कहते हैं? परिमाणवाचक किसको कहते हैं? जिन शब्दों से क्रिया की परिमाण संबंधी विशेषता का प्रकट होता है उन्हें ही हम लोग क्या कहते हैं, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे अगर आपको दिया रहे इतना, है ना, इतना, ठीक है, उसी तरह से अगर दिया रहे जितना या बहुत, है ना, इससे क्या हुआ, इससे हमको एक परिमाण का पता चलता है, इसलिए ये क्या होगा हमारा परिमाणवाचक। तो इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, तो यहाँ पर बहुत होने के वजह से ये क्या हो गया हमारा परिमाणवाचक विशेषण हो गया। इस क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए bihar paramedical 2019 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को डिस्कस कर चुका हूं, अगर आपने नहीं देखा है लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप चाहें तो देख सकते हैं। इसके अलावा बिहार पैरामेडिकल की टेस्ट सीरीज जैसे 2011 की जनगणना, इंटरनेशनल रिलेशन, ये सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आप चाहें तो देख सकते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, इस वाक्य में सर्वनाम का कौन सा प्रकार है? तो वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, ये कौन सा सर्वनाम का प्रकार है ये पूछा गया है। ऑप्शन ए है संबंधवाचक, बी है निश्चयवाचक, डी है निजवाचक, या फिर हमारा यहाँ पर डी पूछा गया है पुरुषवाचक। जल्दी से बताइए वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, इस ये जो है सर्वनाम का कौन सा प्रकार है?
तो देख लीजिए यहाँ पर आंसर आना शुरू हो गया है। जितने लोगों का आंसर यहाँ पर आ रहा है बी, उनका बिल्कुल करेक्ट है। वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी थे, इसमें निश्चयवाचक सर्वनाम आ रहा है। कुछ और थ्योरी अगर इसके बारे में जानना है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देख लीजिए इसमें किस तरह से ये निश्चयवाचक का है। तो देखिए इसको इसमें कैसे है, देखिए इन सर्वनाम में किसी निश्चय वस्तु या व्यक्ति के ओर संकेत किया जाता है, इसीलिए क्या हो गया, निश्चयवाचक हो गया। जैसे वे भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी हैं, तो भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी कौन है, तो भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी वे हैं। तो यहाँ पर देखिए एक खास निश्चित वस्तु या फिर पुरुष के तरफ या महिलाओं के तरफ, एक इंसान की तरफ यहाँ पर इशारा किया जाता है, इसीलिए यह निश्चयवाचक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नलिनी है ना, कैरव, चंद्रप्रिया किसके पर्यायवाची शब्द हैं? तो ये तीनों जो वर्ड है ये किसका पर्यायवाची है? ऑप्शन ए है हमारा कौमुदी, बी सौदामिनी, डी कुमुदनी, या फिर यहाँ पर डी है हमारा कुमुदकला। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा इसका। तो देखिए यहाँ पर आंसर आना शुरू हो गया है। कुमुदनी के ही ये सारे क्या हैं, पर्यायवाची शब्द हैं। जिनका सी आ रहा है उनका बिल्कुल करेक्ट है। कुमुदनी के पर्यायवाची हो गए आपका नलिनी है ना, कैरव, चंद्रप्रिया, ये सारे जो हैं इसी के एग्जाम्पल हो गए, है ना। तो देखिए DREAM SEWAK IAS चैनल जो है आपको इंस्टाग्राम पर मिल जाएगा, वहां पर इंस्टेंट अपडेट के लिए आप DREAM SEWAK IAS चैनल को फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए किसी भी तरह की या फिर कोई भी गाइडेंस चाहिए तो आप टेलीग्राम पर सवाल पूछ सकते हैं और वहां पर आपको ये पीडीएफ जो है अवेलेबल हो जाएगी। Thank you so much for watching. अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट जो तैयारी है पैरामेडिकल के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक की वो आपको इसी चैनल पर मिलने वाली है। पूरी तैयारी यहाँ से कराएंगे, एक सीट आपका यहाँ पर कंफर्म होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और thank you so much, have a nice day.